हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है प्राकुल की रसोई में। आज की रेसिपी है South Indian dish crispy dosa sambar with coconut chutney. चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सांभर बनाने के लिए एक कटोरी अरहर दाल ले। दाल को तीन चार बार पानी से धुल ले, फिर इसमें फ्रेश पानी डाल के रख दें। धुले हुए दाल को कुकर में डाल दें। एक कटोरी पानी डालें। एक छोटा चम्मच haldi powder डालें। अब इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल दें। अब कुकर को बंद कर ले और तीन से चार सीटी दे। तीन से चार सीटी देने के बाद जब कुकर का ढक्कन खोल जाए तो मथनी ले और दाल को मिक्स कर ले। कढ़ाई ले और उसमें दो चम्मच तेल डालें। एक चुटकी हींग डालें। ऐसे सात कड़ी पत्ता डालें। अब इसमें दो लंबा कटा हुआ प्याज डालें। अब इसमें तीन से चार लंबे में कटा हुआ हरी मिर्ची डालें। दो बारीक कटा हुआ टमाटर डालें। अब इसमें बारीक कटा हुआ lauki डालें। अब इसमें दो बारीक कटा हुआ Bagan डालें। सभी सब्जी को अच्छे से मिला लें। दो मिनट के लिए भून ले। सब्जी को गलाना नहीं है क्योंकि सब्जी को अभी हम लोग कुकर में डालेंगे तो प्रेशर कुकर में वो गल जाएगा। अब सब्जी में दो बड़ा चम्मच sambhar masala डाल दें। एक छोटा चम्मच लाल मिर्चा पाउडर डालें। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालें क्योंकि दाल में नमक डाले थे। अभी मसाले को अच्छे से मिला ले। इसमें थोड़ा सा पानी डालें कि मसाला अच्छे से सब्जी में मिल जाए। अरहर वाली दाल बनाए थे ना कुकर में, ये जो पूरी सब्जी है ना इसको कुकर में डाल दें। सारी सब्जी डल गई है कुकर में, पलटा से चला ले। हमने एक गिलास पानी डाला। आपको जैसा सांभर पसंद है, पतला या गाढ़ा, उस हिसाब से पानी डालें। और ढक्कन लगा दे, तीन से चार सीटी दे। कुकर का ढक्कन खुल गया है, पलटा से चला ले सांभर को। सांभर का कलर कितना अच्छा आया है। तड़का पैन में एक चम्मच तेल डालें। तेल जब गर्म हो जाए तो छः से सात कड़ी पत्ता डालें, एक चम्मच राई डालें और दो सूखा हुआ लाल मिर्चा को तोड़ ले। सांभर में तड़का लगाएंगे। सांभर बन के तैयार है। आप सांभर को जब सर्व करेंगे तो उसमें नींबू को निचोड़ लीजिएगा। खट्टा खट्टा सांभर बहुत अच्छा लगता है। नारियल की चटनी की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। नारियल की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी चना दाल ले। चना दाल को दो मिनट के लिए भून लें, थोड़ा सा भूरा हो जाए। मिक्सर जार में भुने हुए चने को डाल दें। मिक्सर जार में दो चम्मच खट्टा dahi डालें। अब इसमें दो हरी मिर्ची और दो लहसुन डालें। तो इसमें सूखा नारियल को तोड़ के डालिए, लमसम आधा कटोरी होगा। आप इसमें फ्रेश नारियल भी डाल सकते हैं। इसमें आधा नींबू का रस को निचोड़ ले।
आधा छोटा चम्मच नमक डालें, नमक अपने स्वाद अनुसार डालें। ऐसा पानी डाल के एकदम महीन पेस्ट बना ले। इसे एकदम महीन पेस्ट पीसना है। चटनी अब बन के तैयार है। अब इसको कटोरे में निकाल लें। तड़का पैन में एक चम्मच तेल डालें। तेल जब गर्म हो जाए तो छः से सात कड़ी पत्ता डालें, एक चम्मच राई डालें और दो सूखा हुआ लाल मिर्चा को तोड़ ले। बन के तैयार है। अब इस तड़के को नारियल की चटनी में डाल लें। चटनी को अच्छे से मिला लें। नारियल की चटनी बनके तैयार है। का बैटर के लिए हमको एक कटोरी urad dal लेना है और तीन कटोरी चावल लेना है। एक चम्मच मेथी का दाना ले, फिर तीनों को अच्छे से मिला ले, फिर इसको पानी में तीन चार पानी से अच्छे से धुल ले। फिर इसका पानी निकाल ले, फिर इसमें फ्रेश पानी डाल के इसको ढक के ओवरनाइट के लिए रख दे। ऐसा पानी डाल के इसका एकदम महीन पेस्ट पीस ले। एकदम महीन पेस्ट पीस गए हैं, ऐसे ही सारे बैटर को पीस ले। सारे बैटर पीस के इसमें आधा चम्मच नमक डालें। अब इसमें आधा छोटा चम्मच banking soda डालें। इसको एक ही डायरेक्शन में चलाएँगे, पाँच से छः घंटा के लिए ढक के रख दे गरम जगह पे खमीर आने के लिए। कढ़ाई ले और उसमें दो चम्मच तेल डालें, एक चुटकी हींग डालें, ऐसे सात कड़ी पत्ता डालें, एक छोटा चम्मच जीरा डालें, छोटा चम्मच लहसुन मिर्चा और अदरक का पेस्ट डालें। तो दो मिनट के लिए भून ले, लहसुन अदरक मिर्चा का कच्चापन निकल जाए। अब इसमें छः से सात उबला हुआ आलू को डालें, आलू को मैश कर ले या रफली ऐसे तोड़ के डाल दे। अब आलू को अच्छे से मिक्स कर ले। चम्मच haldi powder डालें, चम्मच लाल मिर्चा पाउडर डालें, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालें, छोटा चम्मच नमक डालें, नमक अपने स्वाद अनुसार डालें। अब इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डालें। अब सभी मसाले को अच्छे से मिला ले, पलटा से ऐसे मैश कर ले। आलू का मसाला बनकर तैयार है। खमीर कितने अच्छे से आ गया है। जब आपको डोसा बनाना हो दूसरे कटोरे में साइड से बैटर को निकाल ले। बैटर में थोड़ा पानी डाल के बैटर को थोड़ा पतला कर ले। ऑन स्टिक तावे पे थोड़ा सा तेल डालें। प्याज लेंगे, प्याज को अच्छे से तावे पे चारों तरफ से रगड़ ले। फिर इस पे पानी का छिट्टा मारेंगे, फिर इसको कपड़े से तावे को पोंछ ले। तावे पे बैटर डालेंगे और एक ही डायरेक्शन में अच्छे से इसको फैला लेंगे। साइड से थोड़ा सा तेल लगा ले। सेंटर में आलू का मसाला लगा ले। आलू के मसाले के ऊपर बारीक कटा हुआ प्याज डालें। साइड से डोसा को फोल्ड करें, एक साइड से फिर अनदर साइड से डोसा को फोल्ड करें। ये देखिए कितना क्रिस्पी और इसका कलर कितना अच्छा आया है। बहुत ही क्रिस्पी डोसा बना है। अब इसको प्लेट में निकाल लें। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। डोसे में कितना अच्छा जाली आया है और बहुत ही क्रिस्पी डोसा बना है। तो ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं और आपको अगर वीडियो पसंद है तो please like. Thank you for watching my video. Please like, share and subscribe it.